नमस्कार आप देख रहे हैं देश का सवाल और मैं हूँ आपके साथ अत्राकिश्टमगर मत्परदेश, 36 गड़ और राइस्थान में सियासी महाल लगातार गर्मारा बीजेपी की तरफ से प्रधान मंतरी मोधी समेथ तमाम दिगज नेताओं ने मोर्चा समाल रखा तो कॉंग्रेस की व्राज राहूल गानी भी लगातार चुनावी राज्यों में दौरा कर रहे हैं लेकिन सबसे खास बात यह है कि राजनीप में 33 पीज़दी महिला आरक्षन के बाद से ही महिला और OBC की सियासत बहुत तेज हुए है शायद ही कोई ऐसी रैली हो जिसमें महिला आरक्षन और OBC का जिक्र ना हो दरसल केम की सियासत उसे लेकर प्रदेश तक की सियासत में OBC वो फाक्टर है जिसके बलबूते सरकार बंती है अगर मत्रदेश की बात करें तो यहां 50 फीजदी से जादा OBC है तो 36 गर में 40 फीजदी से जादा OBC की ताबाद आबादी है ऐसे में OBC इस बार किसकी नईया पार लगाएंगे इस बड़े सवाल पर आज चर्चा करेंगे लेकिन पहले राहूल गांधी और प्रधानमंत्री मोदी ने क्या कुछ का OBC फाक्टर पर तुने मोदी के बहाने पूरे पिछडे समाच को गाली देने से नहीं चुकते कॉंग्रेस के नेताओं को लगता है कि इस समाच को गाली भी देंगे तो कुछ नहीं होगा गरीब दलीद आदिवासी OBC सभी से कॉंग्रेस नफरत करती है कॉर्ट सजा देती है OBC को गाली देने के लिए सजा देती है फिर भी सुधरने को तयार नहीं है OBC के लिए कितनी नफरत होगी इसका ये उदार है महिला अरक्षन की तस साल बाद होगा आज नहीं होगा कि दूरम ने कहां पहले क्या ये दो लाइनों का बदलीक्त भी से अरप्शन महिला रक्षन में आपने क्यों नहीं दिया नरेनिर मोदी जी अप कहते हैं कि आप OBC के लिए काम कचते हैं आप OBC के नेका है तो आपने महिला अरक्षन के अंदर के बीच में OBC अरक्षन क्यों नहीं को आगे बढ़ें उसके पहले देश का सवाल क्या अज देश का सवाल है OBC की सियासत से BJP या कॉंग्रेस किसको जादा फाइदा होगा मोधी और राहूल बार बार क्यों OBC का जिक्र कर रहे हैं राजनीत में महिला अरक्षन का मुद्दा क्या सबसे बड़ा अजिंडा होगा मौजूदा इस्तिती में MP और 36 गड़ में किसका महल भारी है इसी पर चर्चा करेंगे एक लंबा चरबा पैनल हमाई साथ है हमाई साथ सतीश लकेडा जी प्रवक्ता भारतियनता पार्टी की तरफ से चूड़ने है प्रफेसर अजे उपाध्याजी प्रवक्ता कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से हमाई साथ होंगे एड़ोकेट कपीश शिवास्तो प्रवक्ता समाजवादी पार्टी की तरफ से हमाई साथ और संजे, गुप्ता, प्रवत्ता, शिफ सेना, उद्दाव गुठ हमाई साथ होंगे सीधे अपने पैनल पर चलेंगे और समझें कोशिश करेंगे कि क्या ये जो पांच राज्यों के चुनाओं है ये माना जाए कि इसमें जो सबसे बड़ा मुद्दा होगा वो OBC फैक्टर होगा पहला और दूसरा, क्या महिला आरक्षन बिल ये दो बड़े फैक्टर होंगे जो डिसाइड करेंगे कि हाँ वोटर किदर जा रहा है आदी आब आदी, महिला, OBC मतलब एक आवरेज लगाई है पचास परसेंट वोटर OBC है, ये दो तीन इशूज होगे जिस पर हम डिसक्शन करेंगे और क्या यही इशू है जो राजियों से लेकर 2024 तक चलेगा ये दो तीन इशूज है, क्योंकि लगातार BJP कह रही है जब संसद में ही बात उठी, महिला आरक्षन को लेकर वही से OBC की बात सामने आई थी मत्पदेश OBC के अगर हम बात करें तो लगभग 40 फिस्दी से 50 फिस्दी OBC आबादी वहाँ पर है हमाई साथ हमाँ पैनल है, सतीज जी के पास चलेंगे सीधे सतीज जी, क्योंकि प्राइम निस्टर साब ने ये बात कही रैली में उन्हें का कॉंग्रेस को OBC से बहुत दिक्कत है बहुत जादा गाली बगती है कॉंग्रेस OBC को राहूल गांदी कह रहे हैं कि साब आप महिला आरक्षन की दो बात कर रहे हैं लेकिन जंगरना नहीं है और वो बार-बार कह रहे हैं कि साब 90 ओफिशल्स हैं ब्यूरोकेसी में जो देश चलाते हैं उसमें से सिर्फ तीन OBC एक लाइन उन्होंने पकड़ी है संसस से लेकर बाहर पर रजज जी राहुल गांदी जी की बात को कितना वजन दिया जाए मगर हम इस डिवेट में हैं वो कॉंग्रेस पार्टी के नेता है और उन्होंने एक बयान दिया है तो एक पार्टी के उसे जवाब बनता है अधिकारियों के आधार पर कैडर के आधार पर जब वो अभी आप भाचन कहे रहे थे कि OBC नीती बनाते हैं OBC देश चलाते है यहां मेरे मित्र अजय उपाध्याई जी है वह सरकारे नीती बनाएंगी जनता का जनमत नीतियां बनवाएगा और किस तरीके से इंप्लिमेंटेशन होना है नीतियों को वो अधिकारी करेंगे मगर उनका विसाय है जिस कॉंगरेस पार्टी ने ब्रहामाण दलित मुसल्मान सिंडिकेट को लेकर आदी सदी से ज़्यादा इस देश में राजनीती की जिनने कभी OBC याद नहीं आया आरकसन में उन्हें कभी महला सबसे ज़्यादा लोग सबसे ज़्यादा बिधायक और जन परतिनी थी भारती जनता पार्टी के दोरा OBC निर्वाचित हुए हैं इसलिए भारती जनता पार्टी को OBC के विसाय पर कहने के अवशक्ता नहीं है मगर आप अपनी पुरानी सरकारों को देखिए आपने सैकड़ों जितने मुख्यमंत्री बनाए आपने किस जाती का तब ध्यान दिया मगर आज जिस तरह आप हमरे में डूब गए हैं आप इस नाव में सवार हैं बाड में कि जिसमें सारे लोग जो एक दूसरे के साप नेवले जैसे बैर रकने वाले हैं वो बजबूरी में एक साथ हैं तो आप कभी सनातन को लेके कभी भारत को लेके कभी ओबीशी को लेकर आ रहे हैं मगर देश के सामने आप कौई ऐसा blueprint नहीं दे रहे हैं कि उस पर debate हो कि ओबीशी समाज के साथ कोई आन्याय हुआ है या ओबीशी समाज के कल्यान के लिए आप क्या कहने जा रहे हैं इसलिए मुझे नहीं लगता राकेश जी कि राहुल गांदी का या मुझे नहीं लगता कि यह बहुत कंभीर विशए है क्यों कि जिन जहां कल्यान होना चाहिए जहां नीटी बननी चाहिए वहां मुदी सरकार के द्वारा पिसले नौ साल में परमाणी ग्रूप से करे हुआ है ठीक है अजे जी बार बार सतीश लकिरा जी कह रहें कि साथ OBC की तरफ आपने ध्यानी नहीं दिया जो परिपाटी थी कॉंग्रेस की उन्होंने का साथ दलित मुस्लिम ब्रामन को लेकर आगे चले महिला आरक्षन का श्रेवी बिजेपी ले रही है फिर OBC पर लड़ाई क्यों अजे उपाद्याई जी अरजित भाई पिछडों के हितों का स्वांग रचने वाली भाजपा आज उसका जो है जो पोल था ओ खुल गया महिला आरक्षन के बहाने ही सही जिस तरह से इन्होंने जातिये जनगनना का कोई अधार नहीं अपनाया जनगनना एक अधार करके और जिस तरह परिसीमन का ए अवादी के हिसाब से उनको आरक्षन की बात की जा रही है तो लगातार भाजपा के सिर्सनेताओं के पेट में धर्द हो रहा है क्योंकि उनको लग रहा है सचाई भी है ये कि सियासी ओवी सी का चोंगा पहन करके प्रधार मंत्री जी जिस तरह से पूरे देश में अपने क नाम डाल करके और ओबिसी के अधिकारों का कहीं ने कहीं सियासी लाबो लेने का प्रयास किया जब उनको अधिकार देनी की बाता है तो शुग गए क्यंकि उनके अंदर दिल में वो बात ही नहीं दो तीन तत्य थे हैं और तत्य पहला तो सरकारी चेतर में जो हाल है सब को बेल सेल रेल सबकात कर दिया तेल और अडानी इनके मित्र को सब बेचने के लिए तयार हैं जिससे पिछुणों के आरक्षन की जो बात है वो अपने आप सोता खत्म हो जाए और यह मैं नहीं कह रहा हूं भागवा सहाप 2015 के चुनाओं में उनकी मंसा जोती वो जाहिर हो गई राते तो जो सरकारी छेतरों में काररत लोग है उनमें अधिकार अधिक संक्या में पिछुणों की कही न कहीं भागिदारी होती थीक है, राजनितिक परक कRIया में भी हमने दिया, राज्यों के अधिकारों की भी बात आएगी तो धोका देने का काम ये सरकार कर रही है, लेकिन लोगों की नजर है पुलिटिकल पार्टिस में ये किसी भी प्रफ्राइब और प्रफ्राइब तो यह जो पांच राजियों के चुनाओं है क्या इसको समी फाइनल के रूप में देखा जाए कि साब यहां से अगर जिसने एक वील अपनी तयार करी एक विजय गाथा लिखी कोई विदल हो सकता है यहां पर में जो मुकाबला है चार रा यहां से जो भी आदमी लीड लेगा उसको फाइदा मिलेगा 24 पहला दूसरा यह जो लॉजिकल कंक्लूजन मिलना है रैली के भाशन से जो बड़े नेता जा रहे हैं प्रचार करने वो दो-तीन चीज़ों के इर्दगिर्द घूम रहा है पहला महिला अरक्षन दूसरा OBC इ OBC के इर्दगिर्द है तो क्या ही चुनाव भी सेंट्रिक होगा OBC और महिला अरक्षन के आसपार कि देखे इस टेट गोर्वें का चुनाव ने अगा इक अलग चुनाव होता है खिंग के अमारे देश की जंता इस बात को बहुत अच्छे ने समझती है और पांस राज जोगे चुनाव से इस बात का थोड़ा बहूत अक्लान तो क्या जा सकता है कि आगे रहन निती क्या सब्सक्राइब जो फैसला हुआ वही केंडर में भी होगा थिक बात है तो मुझे नहीं लगता कि स्टेट गोवर्मिट्ट के चुनाऊ से जो भी कंकूजन निकल के आएगा वैसा ही कंकूजन सरकार पर भी रहेगा उसके मुद्दे अलग हैं और स्टेट गोवर्मिट्स के केंसेट जो चुनाव लड़ते हैं विधैक का और तुस्रास ऑन्में दोलों में बहुत फ्रग किसी की अपनी इमेज होती है कि फ्रग है के चुनाव में लग होर सांसत war और हट चहरा अलग होता है तो मुझे नहीं लगता के के चुनाव से केंद की राजिती पर यह यह संजे जी कह रहे हैं मैं भी मानता हूं बिल्कुल कि स्टेट का एलेक्शन अलग होता है और जनर्रेक्शन अलग होता है लेकिन जब आप राज जीटते हैं चाहे वो बीजेपी हो या कॉंग्रेस जो राश्ट्री दल है तो एक महौल तैयार होता है इनगी साप देखिए हमने प्रदेश सरकारों का जो लाइन आडर है जो बेरोजगारी पर काम करने का धंग रहा है और अपनी तरफ से जो महंगाई को कंट्रोल करने का उसकी नीटी रही है यह अप्रिश्मिंट भी बहुत काम आता है अब मैं दूसरी बात आपको कहते हैं देखिए भारतिये जनता पाटी अपने ही शड़यंत्र में फसे हैं मैं ये बात क्यों कह रहा है इसलिए कि ठगबू के लड़ू तो होते बहुत अच्छे हैं कानपूर में है दुका कोई ऐसा सगा नहीं जिसको ठगबू ने ठगा नहीं आपके सामने महला बिल ये आए महला शशक्ती बंदन हद दियां अब आप इसके अंदर खुदी देख लिए इतने इकलाजेज लगा दिये अगर जब संसेस होगा जब परिसीमन होगा उसके बाद ये आरक्षन होगा तो आप ये हविश लक्षी प्रभाव से शशर्तों से युप्त आप एक विधेयक लाए जो कि आज अधनियम बन गया और कानून आज बनने के बाद भी कल वो प्रफार्म नहीं होगा तो आप बताएए आर्टिक्ल 131-136 के अंदर जो विध बनेनी की प्रक्रिया है जिसमें इस पस रूप से का कि गया है कि भूत लक्षी जन हित और लोग हित के विरुद्ध और साथी साथ कामा लगाते जाता है सशर्टों के साथ तो वो मानिनी न्याले इसको नल और वाइड खोशिद कर सकते हैं अर्थात क्या है भार्तिय जन्ता पार्टी की मन्शाह ये है सिक्के का एक पहलू है और दूसरा पहलू टेल है इनका असली पहलू टेल वाला है जिसमें इन्होंने का पहुच प पकड़े रहो क्योंकि हम 10 साल से 15 साल के लिए यानि 29 से 49 के लिए हम आपके महिला अधिकारों को बैन करते हैं और आपको कोई सीट नहीं मिलने वाली है 33 पर ये अधनियम ये कि दूसरी चीज़ मैं आपको कह दो महिला का सम्मान 50% क्या आधी आबादी है तो बिलकुल होना चाहिए कानून आप 50% बनाए लेकिन बात इस चीज़ के कि बाबा साथ भीमराओं आम बेटकर ने या हमारे राजिंदर बाबु निया समधान सभा ने जिस समधान को रचा उसमें तो बात कही है वो नीचे तबके से उपर के लिए कही आपने उसमें कोटा नहीं लाया ना ना आप पिछड़ा लाए ना दलित लाए ना एस्पी लाए और आप में पॉइंट ले लिए हैं ठीके केवल जो है मैंने पॉइंट यह जो पॉइंट था आपका लिया है लाग्मर बनिया और जोजार ने सब्सक्राइब का मामला है ठीक है आरो एक बास सतीज रखेड़ा पॉइंट नहीं है यह जो राजियों की लड़ाई है चुनाओ की यह वहां दक पहुच गया है और बार बार उसमें यही आ रहा है कि साहब बीसी कैसे होगा मैला रक्षन लागू क्यों नहीं कर रहे हैं आज भी राउल गांदी ने जो इस पीज दी वुकास साब अभी 10 सा का स्वांग भी रजना है जिस राम मंदिर का विरूद की आप राम मंदिर दर्शन करने का राहुल गांदी कारिकरम बना रहे हैं जिस मंडल कमीशन को सानों तक इन्हों ने दवा के रखा जिस कमीशन को लेके आज अगर वो समय पे लागू क्या होता कितने लोग कितने और वही ओबिसी का जो दबाओ था इनके उपेक्साओं से मुलाइम सिंग जी की पार्टी मायवती की पार्टी लालु परसाज जी की पार्टी ये क्यों पैदा हुई राजनीती में पार्टिया क्यों आई के वल ओबिसी के नाम पे जातियों की नियाय के नाम पे जातियों जिसने मात्र अभी तक मैं बकाइदा 68 मुख्यमंत्री भारती जंता पार्टी के द्वारा आज तक बनाए गे हैं जिसमें 21 OBC बने हैं और कॉंग्रेस ने आजादी से आज तक 2500 मुख्यमंत्री बनाए जिसमें मात्र 43 बनाए ये इतने बड़े OBC के और जातियों के लंबरदा हैं कि जिन्होंने केवल सवर्ण, मुस्लिम, दलित का इक सिंडिकेट रखा ये इनको बोलने का हक नहीं आ है कपीश जी इसलिए बोल रहे कि कपीश जी भले उस पार्टी और उस भार से आये हैं मगर आज इंडी गठवंदन में हैं उनकी मजबूरी हो सकती है दूसरी बात को सम्मान देने में जातियों का परति निजुत देने में भारती जन्ता पार्टी ने इमानदारी बढ़ती है ओवी सी को लेकर हमें किसी क्या हो सकता नहीं है महला अरक्षन का भी यह विशय है जो सालों से लंबे समय से जिसको छुआ तक नहीं था इनी के गड़बंदन के एक ब्यक्ती ने कितने अभधर टिपणी की है वो पुरुसवादी मान सिक्ता की हो सामंतवादी मान सिक्ता की हो यह महलाओं के पड़ति नकारतम ग्रूप की हो कि बॉब कट महलाएं लिपिश्टिक वाली महलाएं परल्यमेंट में आईगी इसलिए महला रक्षन की मांदा प्रश्वारी भी हमने दिखा नी है तिके अंदर क्या क्या करना होगा वो देश की मातां बेहनों को आस्वस्त रहना चाहिए मोदी जी के नितरत में जिस व्यक्ति ने सम्मान में इजद घड़ दिया बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान दिया बेटियों को लेकर जि जैसे आपने भारत सरकार के उपर एक सवाल उठाया कि 90 में से 3 OBC कहा चार राजियों में सरकार हैं बताए कितने OBC अफसर हैं उन्होंने एक आकला भी दिया कहा साब कितने मुख्यमंत्री किसने OBC के बनाए वो पूरा आकला सतीज जी ने दिया तो क्या ये सिर्फ राजनि राजनितिक लड़ाई भाजपा के लिए हो सकता है और भाजपा इसको राजनितिक तोर पे ही देखती है इसे OBC का हितैसी अदी आप मानते हैं तो ठीक कहा उन्होंने सतीज जी को ये भी आकड़ा आप आपके दरसकों को बताना चाहिए कि कॉंग्रेस पार्टी के पास ती आज की पोलीशी क्या है आज की पोलीशी भाजपा की जो है ये वही पुरानी पोलीशी है जिसको सायद भूल गए सतीज जी और सतीज जी याद करा नहीं रहें और गलत इंफरमेशन आपके दरसक को दे रहें हैं जब मंडल कमिशन 9092 के आसपास जब लागू करने की बात रामो बामो की सरकार थी कमंडल लेकर के इनी के नेता आडवानी जी मंडल कमीशन को सबोटाज करने के लिए कि वो लागू नहों जब बिपी सिंग ने घोसना की तो क्या परिस्ति बनाया पूरा देश में पूरे देश को आग के हवाले कर दिया ताकि मंडल कमीशन लागू और पिछोणों को अधिकार नहीं मिले यहां तक कि सरकार को भी गिरा दिया यह समने देखा हमारी सरकार आई मंडल कमीशन हमने लागू किया बिपी सिंग की सरकार नरसिंगा राओ जी की सरकार के समय जाकर कि वो जो है फाइनल रूप में आया वो कमीशन का रिपोर्ट और और इंप्लिमेंट हुआ 33% आरक्षन की बात आप कर रहे हैं हमने तो कई राजियों में 50% महिलाओं को लोकल बडिज में और पंचैती राज के स्ताथ उनको हमने रिजर्वेशन दिया है और उसमें OBC को भी रिजर्वेशन है तो मैं कहता हूँ कि यह आदी आपके दिल होता आपके अंदर सियासक की सिर्फ चाहत नहीं होती इमांदार होते आप महिलाओं के प्रती या समाज के पिछड़े बंचित वर्ग के प्रती तो निश्चित तोर पे उनको आप देने में कोई कोता ही नहीं बरतते रिजर्वेशन जब सभी लोग एक मन से एक सूर से पा प्रती नहीं कराएंगे जो होना चाहिए 14 मेदी है हिम्मत तो उसको पब्लिस्ट करवाएं मांगे पब्लिकली भाजपा के प्रबक्ता यहां अपने लीडर्शिप से आग्रह करें कि हम जाती है जनगाना जो हम कराये थे उसको यह सरकार पब्लिस्ट करे 14 से लेकर बैटी ह कोई है महिलाओं के आरक्षन की बात आ रही है बिल आज बन गया एक तो साड़े नौ साल में इनको याद नहीं आई जब चुनाव आने वाला है तो चुनामी जम जुमला एक जो है फेकाईनों सुपरसोनिक जो क्रूज मिशाइल होता है उसकी गती से 2023 नहीं दोजार 24 नही 28 नहीं 29 नहीं 30 नहीं 33 और 34 के बाद महिलाओं को यहां तक इन्होंने ब्लोग कर दिया कि आपको हम देंगे लेकिन सपना देखिए आप 34 का यह क्या है यह क्या बात हो गई इमांदार पर्यास किजिए हम सब चाहते हैं 2024 में महिलाओं को एदी रिजर्वेशन की बात आई है 33 पर तीसत उनको अभी क्यों नहीं मिलना चाहिए यहां सुबमलो मलोहत्रा जी बैठी है इनको अभी क्यों नहीं जाना चाहिए लोग सभा में चुनाओ लड़ना चाहें तो 33 परतिक्षा करेंगी तब इनका येज क्या हो जाएगा जो आज जो 60 के में मैंने बहुताओं न कई लोगों ने बड़े वक्ताओं ने बोला था सदन में उसमें constitutional provisions भी है उसके बिना आप या रक्षर नहीं दे सकते हैं दूसरा कहा जो 21 में जनगरना होनी चाहिए थी वो कोविट के कारण नहीं हो पाई 21 कहा उस constitutional provision को कैसे आप तोड़कर आगे चले जाएंगे बहुत अच्छा प्रस्न है हमें 10 सेकंड दीजिये सिर्फ पहली बात जो 21 में जनगरना नहीं हुई बाकी देशों में 20 G20 के देश आये थे ना भी सभी जगह जनगरना हुई हमारे नहीं क्यूं नहीं हमारे यहां हुई या तो साजी से सरकार का नकारापन है इसको सरकार को स्विकार लेना चाहिए यहां पर आकर एक्सक्यूज नहीं देना चाहिए बाकी जगह हुई है दूसरी बात 85 संसोधन है ठीक कहा आपने 2001-2 में भाजपा की सरकार नहीं डिलिमिटेशन का एक क्लोज डाल दिया कि 26 तक हम जो है कोई डिलिमिटेशन नहीं करेंगे और 26 के बाद की जो जनगनना होगी उसके तहद हम जो है डिलिमिटेशन को प्रोसीज करेंगे और तब जाकर के यह रिजर्वेशन की बात आएगी यहीं पर धोखा हो रहा है महिलाओं के साथ आपको एधी रिजर्वेशन देना है तो दोनों क्लोज मत रखिए जो 2010 में हमने किया राजसभा में जो पास कराया था उस बील को ही यह दिया जिटी पास करा दिया जाए तो महिलाओं को 2023 के बिदान सभा चुनाओं में रिजर् पॉइंट है एक महिला अरक्षा और दूसरा OBC तो क्या ही माना जाए कि यह जो राज्यों के चुनाओं है यह इन्हीं दो पॉइंट्स के इर्दगिर्द घूम रहे हैं चुकि OBC मतलब 50% गोट बैंक इन राज्यों तेकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है मुद्धे बहुत हैं देश में और जहां तक कि मुझे लगता है कि यह जो असेंबली इलेक्शन की लड़ाईयां हो रही है यह भी एक तरह से मोधी वर्सेज भारत के मुद्धों की लड़ाई है अब चाहे वो 45 साल की सबसे बड़ी बेर अब चाहे वो अभी जो हम बात कर रहे थे कि महान स्वफन को इन्हों अपने राजनयतिक फायदे और नुकसान को रखते हुए और तब मतलब देश की महिलाओं के साथ इतना पड़ा चल गया अभी जो भाजपा के प्रवक्ता बात कर रहे थे कि अपनी नियत की बात कर रह किये हैं क्या उसमें से 33% महिलाओं हैं आप तो महिला अरक्षन रोकना चाहते थे इसलिए आप ये बिल ले करके आए हैं दूसरी बात राजस्थान में इनकी जो सब सब पढ़ी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और ये सब सिधानतों की बात मस करते हैं सिधानतों को कभी जमीन पर उतारते बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ करते हैं यहां पर बताईए थी जो इनकी जो पाउंडर हैं अब इनकी वसंद्रा राजे की माता जी इनकी फाउंडर हुआ करती थी उन्हीं की बेटी को तरकिनार कर दिया इनोंने CM के रेस से राजस्थान में वसंद्र राजे को तो यह कौहन का कैसे सिर्धान की बात करते हैं मुझे समझ में नहीं आता है यह जो सीट्स है और लोगों ने यह बात कही कहां साब ठीक है जो कॉंस्ट्यूशनल प्रोविजन से उसके तयत आप चलिए उसमें वक्त लगेगा होगा लेकिन पार्टियां स्वें कि नहीं साब जब होगा होगा लेकिन जो भी विदान सभा या लोग सभा की सीटे होंगे हम 33 फीस्ति आरक्षा इंटर्नली महिलाओं को देंगा भाजपार लेके आप यह बाजपार लीज़ क्यों नहीं लेती सती जी भारती जनता पार्टी को मैं इस डिबेट के माध्यां सिर्फ कहना चाहर हूं ठीक है जैसे हमारी बहन कहरी की प्रश्टाचार आपके दो सम्मानित मंत्रीगार जेल में हैं प्रश्टाचार किया है कोई भारती जनता पार्टी ने जेल में नहीं डाला है भारत के कानून औ याई पालिकाओं ने जेल में डाला है आप जहां अब कहते कहते आपने अरे डिवेट राजे जी मैं बोलू हाँ सदी जी आपका वक्त आप बोली जे जे इसलिए भारती जनता पार्टी की नियत पे इसलिए भी नहीं हो सकता है जैसे कहने कि इन्हों ने इसका कंडिडेट न लखे गए हैं ऐसा नहीं है डेमोक्रिटिक सिस्टम है भारती जनता पार्टी में कोई भी कारिकरता किसी बिदाई तो बेजा सकता है यह नहीं कि यह फाउंडर थे और उनके बच्चों को ऐसे किया जाएगा वो सोच आप अलग कीजिए मैं रजज़ जी फिर विसाइप आ किस पार्टी में कहां कितनों को का दिया हमने तो हमारी पार्टी में जो परधान मंत्री जी वो बिसी हैं आप बताईए आप तो बता भी नहीं सकते सदय और सदय गांधी परिवार इकलोता परिवार उसके पास परधान मंत्री पद रहना है और मजबूरिया है कि जो अभी प्रधान मंत्री जी ने बहुत अच्छी बात कही लेकिन सतीज जी को जनता को बताना चाहिए कि प्रधान मंत्री जी OBC कब बने प्रधान मंत्री जी क्या बाई जनन से OBC है उन्होंने OBC के लिस्ट में अपना नाम डलवा करके OBC के राजनितिक फायदे उठाने का प्रयास किया और आज भी हो रहा है जब चुनाव आता है तो OBC जरूर अपने को पब्लिक डोमेन में जाके बोलते हैं लेकिन सच है जब OBC को अधिकार देनी की बात जब जब आती है तो उनके अधिकारों पर कुठराकात करने का काम भी प्रधान मंत्री जी ही करते हैं यदि ऐसा नहीं होता तो कितने OBC मुख मंत्री आपने बनाए केंदर में कितने मंत्री आपके पास हैं, कितने प्रसासन में हैं, क्यों सारे सरकारी जहां पे लोगों को आरक्षन मिल सकता था, उन सारे चीजों को क्यों आपने खत्म करने का प्रयास किया। पहन रखा है ये स्वांग है दस सेकंड दीजे सिर्फ जहां तक बात महिलाओं के अधिकार की है बहुत अच्छा कहा हमारे सतीजवाई बहुत बिद्वान आदमी है लेकिन ये भी सचाहिए जानते हैं किस तरह दिखावटीन होने हर छेत्र में किया है सिर्फ सियासत पाने के लिए ब्रिज मोहम्म भुसन जनता पाठी के लोग से हमासा भी नहीं करते रहें कोई ने नहीं हुआ इसी तरह मनीपुर में क्या निरबस्त होकर महिला गुंती रही कोई नहीं हुआ चिन्मिया अनन साहब से लेके कुलदीप संगर तक को लोगा ने देखा है डियने में ही नहीं है RSS देखिए ना कितने लोग है RSS में जड़ा पूछिएगा अभी तक सरकार करवाग के तौर पे कितने लोग महिला गई है वहाँ पे कैबिनेट मंत्री में मात्र दो महिला ओवी कहने के लिए है ठीक है उनसे कोई काम नहीं लिया जाता हूँ चोटा से रिप्लाई उसके पाद अद्वोकेट कपीश शिवास्ता उजी के पास जाना है आप ना महिला के समर्थक है ना आप ओवी सी के समर्थक है ना ही आप देश के मजदूर ना मुजवान जुआ बंचित शिवास्ती चोटा से रिप्लाई उसके बाद जा रहा है तपीश जी के पास तई वह रजजजी फिर कहना चाहरा हूँ कि आप फ़लापद में फ़ला किस इस्तान पे प्रयास पूरा है सब जगे है उत्तरपरदेश में आप सरकार देखे सर्वाधिक मंत्री ओबीशी के है सर्वाधिक बिधायक ओबीशी से है हमें कहने के आउशकता नहीं है मद्य प्रदेश में मुख्यमंत्री जी है मगर आपकी नियत में आपके जिस तरीके से आपने इस देश को आज तक इनरेटिव सट करके देखा और लोग उसमें बहते चलेगे जिसमें मेरी बहन भी कह रही है कि सस्ता पक माता की पुत्री को मुख्यमंत्री बनाना चाहिए क्योंकि देश का ये गलती नहीं है सोच लिया लोगों ने सामन्ति वाधि तरीके से कि नाना थे प्रधार मंत्री तो उनके बच्चे उनके बच्चे बच्चे बार बार लॉंच करके सफ़ल नो भी हो पाए मगर वही सबसे महान नेता है नहीं तो मेरे अजय भाई केवल एक बड़े ऐसे घराने राज़दी घराने से नहीं आते होंगे नहीं तो उनकी परतिभा, उनकी योगेता, उनकी छमताओं में कोई कमी है मगर नहीं, खांदान का होना चाहिए इसलिए इस सोच से बाहर आकर सबसे पहले मानक तूटे है सोचने का नजरिया तूटा है, विकास के पड़ती सोच बदली है वो तरीका बदला है, और प्रधान मत्री जी ने जब लाल किले से सोचाले की बात की थी इनी लोगों ने मजा पुड़ाया था कि सोचाले की बात, यहां तो बड़ी-बड़ी बात होती है मगर जैसे तरह देश बदला, सवच भारत अभियान के साथ, इज़त घर के साथ, बेटी पड़ाओं के साथ, महलाओं के साथ आज वो दिखाई दे रहा है, ठीक है, राजनीती करने के लिए राजनीती की जाएगी, मुंडिया हिलाई जाएगी, लोग मुस्कराएंगे, कटाक्स करेंगे, सब कुछ करेंगे, आपको सारे विंडो में दिखाई दे रहोंगे, मगर आप अपने अंदर जहांक कर देखे आपके कारेकाल में और हमारे, और जो ये इंडिया अलाइन्स बन रहा है, केजरिवाल जी, 36 गड़ में कहरें कि यहां की स्कूलों की दुर्दसा देखे, आम आदमी पाल्टी को लाइए, देखे, मैं क्या करता हूँ, इसलिए मैं कहना हूँ, ये लोग जिस तरीके से दु अर्विन केजरिवाल जी, कैंपेन कर रहे है, कैंपेन किसके खिलाफ करेंगे, 36 गड़ राइस्थान में, कॉंग्रेस पार्टी के खिलाफ, अखलेश जी, वहां मद्परदेश में चुनाव लड़ेंगे, किसके खिलाफ लड़ेंगे, किसका वोट बैंक लेंगे, कॉंग् और हम लोगों ने जो भी अटेक किया है, वो नीतियों पर की रहा है, आटेक नहीं करते हैं, सिर्फ इतना बताते हैं कि महारास मध्य परदेश के अंदर केवाल ब्रसका चार है और कुछ नहीं, जो लाडली योजना है किस तरीके से चोटी चोटी बच्चियों को धोखा देन और लाखों लाखों पंजी करित हैं, और आयुष जो घोटाला हुआ, वो क्या अर्दुतिय नहीं है, और व्यापम घोटाला कोई भूल लाएगा क्या, जिसमें 51 लोगों की शहादत इन्हों ने दिला दी, कि जब CBI चलती थी, इंक्वाइरिस कि किसी से पुष टाज के ल तलाग बना करते हैं, कम से कम हिंदू बहनों के लिए भी बना लिया होता है, जिनके पतियों ने बिना किसी अकारण छोड़ रखा अपनी पत्नियों को, और भरण कोशण भी नहीं देते हैं, और उच्छे उच्छे उहदे पे बैठे हुए भारत पे तमाम ऐसे पती हैं, अरभ हो उनकी बाइज तो ना तो नाले जापती हैं, जाने जापती हैं उनके लिए द्म्यम कब आएगा, उनको क्या शशक्ती करन नहीं जाईए, उनको भी शशक्ती करन तों कियो नहीं दिला रहे हैं, और हिंदू बैलों तक मामला पहुझ गया है, कपीज जी कह रहे, कह यही बात तो यही सुझाओ है और यह उमीद है हमारे भाई जो बोल रहे हैं कारण क्या कि क्या कई लोग कहते कि क्या 14 में ही देश आजाद हुआ है अरे भाई आदी सदी से जादा एक परिवार ने सत्ता की और वो इस तरीके से पूछ रहे हैं ये भी नहीं हुआ इनके ही बना रखा है अरे भाई सबके विकासों करते हैं विकास की योजनाओं के साथ परतेग बिक्ति का जिस तरह से सुद्रडी करण होना है इसलिए आप अपने ग्रेवान में जरूर जाकिए आपका कारेकाल किस तरह करा कि इस रो का मिसाइल साइकिल में जा रहा है और नेहर गांधी परिवार एरफोर्स के जहांज में चला करता था जिसमें केवल सेना गांधी परिवार का मामला और आपके लिताक मामला एक बर आप रिप्लाइज दे सकते है अजय जी जनता के बुद्धिमता पर बार बार प्रस्ण करना मुझे लगता है कि लखेडा जी को भी ठ टरकाने का परियास है लड़ खराने का परियास है और मुद्धों को टरकाने का परियास इनका जरूर हो सकता है लेकिन जनता समझ रही है बात को यदि गांधी परिवार से दिक्कत नहीं है इनको गांधी सब्द से दिक्कत है और ये आरे सेस के मूल में है गांधी जी के सत आपको समस्या है समझ रहे हैं आप लोग गोड़से के पुजारी है तो विचारा के स्थाफ़ आपको हम से समस्या होगी और इसी कारण आजीव जी को आप नहीं देख पाएंगे चौदा साल तक नहरू जी एदी रहे हैं जेलों में आपके तो एक आदमी को पवास कभी जेल जाने की ज़ूरत नहीं पड़ी है तो परिवार कोई रहता है इतना बढ़ाने पाएंगे तो इसका तो कोई जवाब नहीं है आप एक दिमान पर बात कीजिए और नाकड़े साही किये मुझे खुसी होगी अच्छा लगेगा हमको एक्सपोज किजिए लेकिन सही आप लोगों से करेंगे तो हमें भी अच्छा लगेगा हम भी तो त्थ्यात्मक आपको जवाब देंगे तो अच्छा लगेगा मैं आजे जी मैं कह रहा हूँ दिक्कत इससे नहीं या गांधी परिवार से दिक्कत नहीं किसी से दिक्कत नहीं क्योंकि देखे आप लोगों का उनके परती अतनी निश्ठा की इतने नुक्सान के बावजूद भी आप उनके नितरतु में पुरी कॉंग्रेस सियासत कर रह है मेरा कहने का मतलब देश आजादी के बाद जिस तरह का इतिहास लिखा गया और जो इतिहास हमारे दिमाग में बैठता गया कि देश केवल इसी परवार नहीं या कॉंग्रेस ठीक है एक बाद शुप के पास शुप देखे बीजेपी बार बार इस बात को कह रही है कि अर्विन केजरिवाल साब कैम्पेइन तो कॉंग्रेस के खिलाफ ही कर रहे है क्या मतलब एलाइंस का प्रविन केजरिवाल जी बस स्टेट बाइ स्टेट जाकर के और दिल्ली के जो अच्छे मॉडल है उनको प्रेजेंट कर रहे हैं तस साल में ये जनता ने तो अधिकार हमें दिया है ना तीसरी जो सबसे हम राश्टिय पार्टी बने हैं सबसे तेजी से भारतवर्ष के इतिहास में पहले दिल्ली के जनता ने तीन बार फिर पंजाब ने इतने बजॉरटी से भाजपा के गड़ गुजरात में हमें हमारी पर लोगों ने विश्वास जताया गोवा में विश्वा परिवार्वाद के बारे में बाहर बारे कांग्रेस को बोल रहा है अनुराग थाकूर वां के एक्जामपल है भाजपाके मिनिस्टर है न वायोग लाहित परिवारवाद का अरोप लगा शुपस शुपने भी तीन-चार िजामपल दे डिया हमारे जो साथ हमारे जो नेता किसी का नहीं है परतिबंद नहीं है रजत जी का बेटा राजनीती में आए पत्रकारता में आए पत्कार बन सकता है लगर के हें कि तिवाल पांच बजे का सो मैं ही रूँगा यहां दिक्टथ है पार्टी का उठ्था मैं बनूँगा मुख्य पंप्री मैं बनूगा पार्टी का जेक्ष मेरे पास रहेगा यह परिवारवाद है नहीं तो सब्सक्राइब है आपके हां तो बनावी यह देख्ष है हमारे आरक्ष्ण को चुनाओ है उसमें इशू क्या होगा जो इशू दिख रहा है जिस पर चुनाओ मुझे लगता होगा वह महिला आरक्ष्ण बीजेपी कही कि हमने दिया विपक्ष कहेगा तुरंद क्यों ने दिया और दूसरा ज वो है उबीसी इशू यानि तेला चलूँ है